हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 17 जुलाई और आज के इस वीडियो में हम 17 जुलाई से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। क्विक रिवीजन करते हैं। सैटरडे की क्लास में हमने पढ़ा था कि केंद्र सरकार इंडियन नेवी के लिए राफेल एम विमान लेने जा रही है। किस कंट्री से? उसी कंट्री से जिसने राफेल विमान भारत को सौंपे थे, यह है फ्रांस। एलन मस्क ये अपनी एक नई आर्टिफिशियल कंपनी शुरू करने जा रहे हैं एक्स ए आई के नाम से। फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी सम्मानित किए गए हैं। चंद्रयान थ्री की जो लॉन्चिंग तिथि ये 14 जुलाई को लॉन्च किया गया है। इसके निदेशक ऋतु करिधल। चंद्रमा पर उतरने वाला, सक्सेसफुली उतरने वाला जो चौथा देश है भारत है। इसके पहले रशिया, चाइना, अमेरिका ऑलरेडी है। चंद्रयान थ्री से इस बार ऑर्बिटर गायब है, लैंडर रोवर तो वही है, मतलब उसी नाम से है। और ये उतरेगा कहाँ पर? दक्षिणी ध्रुव के पास। इसका जो रोवर है इसका नाम है प्रज्ञान, लैंडर का नाम विक्रम ही है। शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल कि केंद्र सरकार ने सोनभद्र के ओबरा में 18,000 करोड़ रुपए के दो थर्मल पावर परियोजनाओं को मंजूरी दी है, किस राज्य ने? तो आंसर इसका उत्तर प्रदेश है। रिसेंटली उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा सोनभद्र के ओबरा में 18,000 करोड़ रुपए के 800 मेगावाट की दो थर्मल परियोजनाओं को, थर्मल पावर परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने ग्लोबल इन्वेस्टर समिट जो हुई थी इस दौरान Obra thermal power plant, Obra thermal plant लगाने के लिए NTPC यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन के साथ समझौता भी किया था। उत्तर प्रदेश जिसकी राजधानी लखनऊ, लखनऊ बसा हुआ है गोमती नदी के किनारे, और इसी लखनऊ में पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार जो कि बंदरवन बनाने जा रही, मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल यहाँ की आनंदीबेन पटेल हो जाएंगे। भारत में सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें ये उत्तर प्रदेश से ही आती है 80, जबकि राज्यसभा सीटों की संख्या यहाँ से 31 हो जाएगी। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क में दुधवा आप रिलेट कर सकते हैं, पीलीभीत रिलेट कर सकते हैं, स्टैटिक बता रही हूँ ना अभी केवल, अमनगढ़ रिलेट कर सकते हैं। और रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसलिए भी आप लोगों को याद रखना है क्योंकि रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भारत का 53वां टाइगर रिजर्व है। इस अब जो 54वां बनने जा रहा है ये मध्य प्रदेश का दुर्गावती है, है ना। कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन यदि हम देखें तो रिसेंटली उत्तर प्रदेश सरकार ने वन टैप वन ट्री abhiyan की शुरुआत की है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का जो तीसरा संस्करण रहा ये यही आयोजित किया गया, जिसमें कि पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ टॉप पर रही है। शिकायत निवारण सूचकांक में जो बड़े राज्यों की कैटेगरी है उत्तर प्रदेश टॉप पर है। अमरोहा ढोलक को जीआई टैग मिला है। हालांकि उत्तर प्रदेश का आगे एक और करंट अफेयर का क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, वो जो क्वेश्चन होगा वो होगा वाराणसी से। तो वाराणसी की लोकेशन मैं पहले ही दिखा देती हूँ, कुछ यहाँ पास है, ठीक है। ऑप्शंस के थ्रू हम देखें तो मध्य प्रदेश सरकार का एक बहुत मतलब ऐसा क्वेश्चन जो बहुत दिन से मैंने रिविजन कराया नहीं है, तो भारत की जो पहली नदी जोड़ो परियोजना है, क्योंकि प्रश्न परियोजना से ही रिलेटेड है, तो भारत की पहली नदी जोड़ो परियोजना केन बेतवा लिंक परियोजना यदि आप रिलेट करें तो ये मध्य प्रदेश से ही रिलेटेड हो जाएगी। कर्नाटक का अभी कोई तो परियोजना है नदी की जो चर्चे में रही थी, जिसमें मालप्रभा नदी का पानी डाइवर्ट किया जा रहा था, याद कीजिए कौन सी थी वो? वो थी कलसा बुरुंडी परियोजना। कलासा भी कई जगह लिखा दिखाई देगा आपको, कलसा बुरुंडी परियोजना विवादों में थी, ये कर्नाटक की है। हिमाचल प्रदेश में एक बांध है, मैं यहाँ पर नाम मेंशन कर देती हूँ, भाखड़ा नागल बांध। किस नदी पर है भाई? ये हो जाएगा सतलज नदी पर, ठीक है। उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर हम सबसे ज्यादा देखते हैं। अब ऐसा ना सोचिए स्टूडेंट कि मैं उत्तर उत्तर प्रदेश का पढ़ा दी। देखिए मोस्टली स्कीम्स जो हम पढ़ते हैं ना, अदर स्टेट गवर्नमेंट भी लॉन्च करती तो उन्हें भी हम ऐड करते हैं, लेकिन जो कुछ सेलेक्टेड इंपॉर्टेंट होती हैं उत्तर प्रदेश की चर्चे में रहती है तो ये हम डिस्कस कर लेते हैं। जुलाई 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया है? देखिए यहाँ पर मुख्य न्यायाधीश नहीं है, सिर्फ न्यायाधीश वर्ड है। तो न्यायाधीश उज्जवल भुइयां, न्यायाधीश जो उज्जवल भुइयां है ना, इनके साथ ही एस वेंकट नारायण भट्टी, ये नमाज वाले फैसले पर मशहूर हुए, हुए थे जस्टिस भट्टी। तो दो लोगों की नियुक्ति की गई है, यानी कि option D both A and B इसका राइट आंसर हो जाएगा। दो नई नियुक्तियों के बाद भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायिक सदस्यों की संख्या बढ़ करके कितनी हो गई है? 33 हो गई है। और यहाँ लास्ट में क्या मैंने लिखा है कि दो नई नियुक्तियों के साथ शीर्ष अदालत में न्यायिक सदस्यों की संख्या 33 हुई है, केवल एक पद खाली है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की एक ऐसी व्यवस्था है पदों की, यदि आप देखें तो ये 31, 33 प्लस 1 पर काम करता है, है ना, 33 प्लस 1 पर काम करता है। एक तो मुख्य न्यायाधीश है जो कि हम डिस्कस कर ही चुके हैं, ये यशवंत धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, ये भारत के 50वें क्रम के मुख्य न्यायाधीश हैं। हम केवल मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो यशवंत चंद्रचूड़, इनके अलावा जो न्यायाधीश नियुक्त होते हैं इनमें दो नई की नियुक्तियां की गई हैं जिनके नाम मैंने आप लोगों को बता दिए हैं, ठीक है। अब प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने इनकी नियुक्ति की है, तो आप ये भी याद रखिए कि यही इनकी नियुक्ति करती हैं, मतलब प्रेसिडेंट के द्वारा ही नियुक्त किए जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट इसका मुख्यालय, मतलब सुप्रीम कोर्ट दिल्ली में ही है। इसके जो पहले मुख्य न्यायाधीश थे ये थे हीरालाल जे कानिया। लेकिन आप ये याद रखें कि अभी तक कोई भी महिला मुख्य न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट में नहीं रही है। आगे चलें, प्रतिवर्ष विश्व भर में युवा कौशल दिवस कब मनाया? तो सैटरडे की क्लास में डिस्कस करना था, लेकिन 10 क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुके थे। तो 15 जुलाई को मनाया गया है विश्व युवा कौशल दिवस, यू, दिवस, यूथ स्किल डे।
इस दिन का एकमात्र उद्देश्य है दुनिया भर के युवाओं में, यूथ्स में आवश्यक कौशल यानी कि स्किल डेवलपमेंट इन्हें प्रोवाइड कराई जा सके, ताकि ये प्रॉपर मतलब जो अनएम्प्लॉय घूम रहे हैं वो उन्हें प्रॉपर रोजगार मिल सके। इस बार की थीम है transforming youth skills for the future. Options के थ्रू यदि हम देखें तो मलाला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस ये 12 जुलाई को मनाया गया। ये पाकिस्तान की मलाला, मैंने आपको बताया था, सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार विजेता यही हो जाएंगी। 2014 में इन्हें नोबेल पीस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। फिर 11 जुलाई को हमने डिस्कस किया था कि विश्व जनसंख्या पॉपुलेशन दिवस जो है 11 जुलाई को मनाया जाता है। जूनोसिस डे ये हमने पढ़ा था, ये 6 जुलाई को मनाया जाता है। इसके अलावा शुरुआत जो की गई थी 1 जुलाई से, तो 1 जुलाई को जो इम्पोर्टेंट डे मनाए गए थे इसमें जीएसटी डे है, डॉक्टर्स डे है, इसके अलावा इसके अलावा चार्टर अकाउंटेंट डे है, एसबीआई ने अपना स्थापना दिवस मनाया है, ठीक है। 4 जुलाई को यदि आप रिलेट करेंगे तो 4 जुलाई को यूएस ने अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया है। आगे चलें, दुनिया भर का पहला मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट ZQ-2 किस देश ने लॉन्च किया? तो अतरंगी नाम ना आपको चाइना से ही देखने को मिलेंगे। अभी इसी साल इसने कैरोसिन से उड़ने वाला रॉकेट लॉन्च किया था। इसके बाद रिसेंटली अब अभी जुलाई के महीने में इसने ऐसा रॉकेट लॉन्च किया है जो कि मीथेन से उड़ सकता है। चीन की निजी कंपनी है लैंड स्पेस, इसने दुनिया का पहला मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन रॉकेट को आ, कक्षा में सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। इसके पहले ऑलरेडी अप्रैल में ये कैरोसिन ऑक्सीजन रॉकेट को लॉन्च कर चुका है। चाइना ये एरिया वाइज तो एशिया का सबसे बड़ा देश है, लेकिन अब पॉपुलेशन के मामले में भारत ने चाइना को पीछे छोड़ दिया है। चाइना की कैपिटल बीजिंग, करेंसी रेनमिनबी, प्रेसिडेंट यहाँ के शी जिनपिंग है। भारत के पीछे चाइना जो है हाथ धोकर के पड़ा हुआ है, हाथ यानी कि हैंड, तो हैंड इन हैंड एक्सरसाइज जो कि भारत और चाइना के बीच में आयोजित की जाती है। एशिया की सबसे लंबी रिवर यांगशी रिवर आपको चाइना में ही प्रवाहित होते हुए दिखाई देगी। अब एक ट्रेन मैंने आपको बताई थी, मैगलेव ट्रेन, मैगलेव ट्रेन 600 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलने वाली ये ट्रेन थी, चाइना में ही लॉन्च की गई। इसके अलावा आपको हाइड्रोजन ट्रेन याद रखनी है कि एशिया में हाइड्रोजन से चलने वाली पहली ट्रेन चाइना के ही द्वारा लॉन्च की गई है। यहाँ की जो स्पेस एजेंसी है इसका नाम हो जाएगा China National Space Administration, CNSA आप कह सकते हैं। हाल फिलहाल में क्या पढ़ा हमने चाइना से रिलेट करके कि सड़क नेटवर्क के मामले में अभी जो रिपोर्ट आई है, सड़क नेटवर्क के मामले में भारत ने चाइना को पीछे छोड़ा है और दूसरे स्थान पर आ गया, यानी कि टॉप पर यूएसए है, दूसरे नंबर पर अब इंडिया आ गया है चाइना को पीछे छोड़ते हुए। ऑप्शंस के थ्रू हम डिस्कस करें तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले पोर्शन से ही रिलेट करें तो केन्या के द्वारा इसका लॉन्च किया गया पहला अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट टाइफा 1 हो जाएगा। इसराइल ने अपना जो जासूसी उपग्रह लॉन्च किया ओफिक 16।
अमेरिका, अमेरिका के द्वारा इसका जो दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट जिसकी लॉन्चिंग फेल हुई थी, इसका नाम याद रखें तो ये स्टारशिप रॉकेट हो जाएगा। आगे चलते हैं, किस देश की बैस्टल दिवस सैन्य परेड में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी विश्व अतिथि के रूप सॉरी विशिष्ट अतिथि के रूप में आमंत्रित किए गए? तो ये फ्रांस में शामिल हुए थे। ये बैस्टल डे वाला मैं आपको बता नहीं पाई थी, इसलिए फिर से क्वेश्चन पिक किया है। बाकी ये तो मैं बता ही चुकी हूँ कि यहाँ के सर्वोच्च सम्मान से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया जा चुका है। फ्रांस की कैपिटल पेरिस, जहाँ नेक्स्ट ईयर 2024 में होने जा रहे हैं ग्रीष्मकालीन यानी कि समर ओलंपिक। पेरिस सीन नदी के किनारे बसा हुआ है और ये यूनेस्को का मुख्यालय है। ठीक है, यूरो यहाँ की मुद्रा है। इमैनुअल मैक्रोन यहाँ के राष्ट्रपति हैं। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का अध्यक्ष तो भारत है, इसका उपाध्यक्ष ये हो जाएगा फ्रांस। ये भारत की एकमात्र ऐसी अंतर्राष्ट्रीय संधि जिसका मुख्यालय भारत में ही है, गुरुग्राम हरियाणा में। फ्रांस की लोकेशन यूरोप महाद्वीप में कुछ यहाँ है और इसके नीचे में आप देख सकते हैं स्पेन। स्पेन और फ्रांस के बीच में एक पर्वत मैंने आप लोगों को बताया है। उस पर्वत का नाम मैं फिर से बता रही हूँ क्योंकि ना जियोग्राफी में जो बेसिक स्टैटिक जियोग्राफी का पोर्शन पूछा जाता है तो ऐसे प्रश्न कभी माउंटेन से पूछ लिए जाते हैं। पेरीनीज पर्वत है जो कि फ्रांस और स्पेन के बीच में हो जाएगा। मिस्र ने अभी रिसेंटली अपने सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ नाइल से सम्मानित किया है। जी सेवन की अध्यक्षता जो कि जापान ने की, तो जी सेवन में भी जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी विशिष्ट अतिथि के रूप में शामिल हुए थे, वहां के भी सर्वोच्च सम्मान से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी सम्मानित किए गए। यूएई ने अपने सर्वोच्च सम्मान जायद मेडल से सम्मानित किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो कहाँ आयोजित किया गया? तो ये वाराणसी में आयोजित किया गया। लोकेशन ऑलरेडी फर्स्ट क्वेश्चन में आपको दिखा ही चुकी हूँ। इस सम्मेलन के दौरान मंदिर, मठ और गुरुद्वारे से आने वाले जो तीर्थ यात्री हैं, इनके एक्सपीरियंस को पूछा जाएगा। यहाँ जो भीड़, क्राउड मैनेजमेंट है, कचरा का जो मैनेजमेंट है, वेस्ट का मैनेजमेंट और बुनियादी सुविधाओं में क्या सुविधा सुधार किए जा सकते हैं, इन विषयों पर भी चर्चा की जाएगी। तो वाराणसी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का निर्वाचन क्षेत्र, निर्वाचन क्षेत्र आप कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंसी, यानी कि यहीं से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी चुनाव लड़ते हैं। ठीक है, तो इनका निर्वाचन क्षेत्र हो जाएगा। वाराणसी जो है ये गंगा नदी के किनारे बसा सबसे स्वच्छ शहर हो जाएगा। यदि आपसे पूछा जाए गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर, तब आप टिक करेंगे कानपुर। सबसे स्वच्छ शहर पूछा जाए तो ये वाराणसी हो जाएगा। संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी जो पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी जिसे चुना है, ये वाराणसी को ही चुना है। और आप जानते ही हैं इस साल एससीओ भारत ही होस्ट कर रहा है। वाराणसी से आप ये भी रिलेट कर सकते हैं कि भारत में पहली बार रोपवे सर्विस यानी कि यातायात के लिए रोपवे सर्विस की शुरुआत करने वाला पहला जो शहर यही है वाराणसी। मतलब बनारस भी यदि आप रिलेट करें ना, तो बनारस से लेकर के डिब्रूगढ़ के बीच में सबसे लंबी क्रूज सर्विस जिसका नाम है गंगा विलास क्रूज, इसकी जो शुरुआत है ये की गई है।
बत्तीस सौ किलोमीटर लंबी इसने पहली अपनी यात्रा की थी। बनारस से ये डिब्रूगढ़ हो जाएगा, है ना। भोपाल ये ना मध्य प्रदेश की राजधानी है और भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक यहीं स्थापित किया गया। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो पांचवा संस्करण रहा जिसमें टॉप पर महाराष्ट्र रहा है, ये मध्य प्रदेश में ही आयोजित किया गया था भोपाल में। लखनऊ में हमने रिलेट किया है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का तीसरा एडिशन आयोजित किया गया जिसमें कि टॉप पर रही थी पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़। ग्रेटर नोएडा से आप क्या रिलेट कर सकते हैं? ग्रेटर नोएडा, देखिए नॉर्थ इंडिया का जो पहला डेटा सेंटर है जिसका उद्घाटन prime minister Narendra Modi sorry Yogi Adityanath ने किया था, ग्रेटर नोएडा में है। आगे चलते हैं, किस राज्य सरकार ने कोई भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मंजूरी दी है? ओडिशा गवर्नमेंट ने रिसेंटली ये मंजूरी दे दी है। ये एक दक्षिण पूर्वी द्रविड़ भाषा है जो कि मुख्य रूप से कोंध या कंध द्वारा बोली जाती है। कोंध ये ना ओडिशा के पहाड़ी या वनी क्षेत्रों में रहती है, आप कह सकते हैं। कोई भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए इस भाषा को संबंधित संस्कृति के संरक्षण, संवर्धन और प्रचार में, यानी कि इसे संरक्षित किए जाने के पर्पज से ओडिशा गवर्नमेंट चाहती है कि इसे आठवीं अनुसूची में शामिल कर लिया जाए। आठवीं अनुसूची में ऑलरेडी आप जानते हैं वर्तमान में 22 भाषाएं शामिल है। अच्छा, भाषाओं का डिस्कशन आया है, ऑप्शन में मैंने जम्मू कश्मीर रखा है, तो आपको याद होगा अभी रिसेंटली सरकार के द्वारा इसका संविधान का मतलब डोगरी संस्करण लॉन्च किया गया था। तो यहाँ ये डोगरी संस्करण से मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि ये, माफ कीजिए, ये कहाँ की आधिकारिक भाषा है डोगरी? ये जम्मू कश्मीर की ही है और ये लगभग एक आध महीने पहले ही न्यूज चर्चे में थी, जो कि ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। आज क्या ही हो रहा है। ऑप्शंस के थ्रू यदि हम देखें तो कर्नाटक, कर्नाटक में भी धर्मांतरण विरोधी, धर्मांतरण विरोधी कानून वापस लिया गया है और राइट टू हेल्थ बिल ये भी विधेयक है, ये लाने वाला जो पहला राज्य है ये राजस्थान है। इसके बारे में तो हालांकि हमने डिस्कस किया ही है। हाल ही में पैरा एथलेटिक्स विश्व चैंपियनशिप 2023 में किस भारतीय एथलीट ने सिल्वर मेडल जीता है? तो ये जीता है निषाद कुमार ने। ऐसे प्रश्न रखने का पर्पस है कि ये खिलाड़ी ही तो किस खेल से संबंधित है, तो कई बार ऐसा भी क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया जाता है। Nishad Kumar high jump event में इन्होंने रजत पदक जीता है फ्रांस की कैपिटल पेरिस में आयोजित हुए इस प्रतियोगिता में। नीरज चोपड़ा भाला फेंक से रिलेटेड है, जेवेलियन थ्रो से रिलेटेड है। रिसेंटली इन्होंने लॉजन डायमंड लीग जीती है। सात अगस्त को इन्हीं के सम्मान में भाला फेंक दिवस के रूप में घोषित किया गया है। बजरंग पुनिया ये रेसलिंग से रिलेटेड है, पहलवान है, हरियाणा से बिलोंग करते हैं। और बिलियर्ड्स या स्नूकर दोनों ही गेम में आपको याद रखना है, पंकज अडवाणी इसी से संबंधित हो जाएंगे। पंकज अडवाणी हालांकि महाराष्ट्र से संबंधित हैं, जबकि नीरज चोपड़ा और बजरंग पुनिया दोनों ही हरियाणा के हो जाएंगे। दो प्रश्न मैंने चंद्रयान थ्री मिशन से रिलेट करके रखा है। देखिए मैं आपको बता चुकी हूँ चंद्रयान मिशन चौदह जुलाई को लॉन्च किया गया। इसकी लागत ना छह सौ करोड़ है। कई ऐसी रील्स और पोस्ट वायरल हो रहे हैं कि अभी जो आदि पुरुष मूवी आई है वो साढ़े छह सौ करोड़ की है, लेकिन चंद्रयान थ्री की लागत इससे कम है। चंद्रयान टू जो लॉन्च किया गया था ना वो नौ सौ साठ करोड़ का था, लेकिन चंद्रयान थ्री की लागत पिछले वाले से कम है। और फिर क्योंकि लैंडर और रोवर लॉन्च किया गया, ऑर्बिटर इस बार नहीं ना, ऑर्बिटर पुराना ही काम करेगा। चंद्रयान थ्री का ये, ये जो है चंद्रयान थ्री मिशन कहाँ उतरेगा चंद्रमा पर? ये दक्षिणी ध्रुव के पास उतरने जा रहा है। इस मिशन का उद्देश्य है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव का पता लगाना, जो कि जल बर्फ से समृद्ध है। लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी सम्मानित किए जाएंगे। आज का सवाल आप लोगों के लिए है कि शौकत मिर्जियाओ किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? आंसर इसका कमेंट बॉक्स में बताएं। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.